हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पे स्वागत है। आज हम बनाएंगे भिंडी की सब्ज़ी। ये बहुत झटपट बनने वाली सब्ज़ी है और बहुत मज़ेदार बनने वाली सब्ज़ी है। बच्चों से लेके बूढ़ों तक सभी को पसंद आने वाली सब्ज़ी है। इसको मैंने पहले से ही फ्रिज में काट के रख लिया था क्योंकि सुबह सुबह ना बहुत जल्दी हो जाता है, इतना जल्दी बनने, इतना जल्दी सब्ज़ी काटने का टाइम नहीं होता, इसलिए ना आप पहले से ही फ्रिज में सब्ज़ी काट के रख लिया कीजिए। एयरटाइट डिब्बे में रख लीजिएगा और आपकी सब्ज़ी आराम से बढ़िया से चलेगी, ख़राब भी नहीं होगी। ये मैंने भिंडी पहले से ही काट के रख ली थी। ये भी एक छोटी सी टिप है मेरी तरफ से, आप इसको आजमाएँ। जब आपके पास फ्री टाइम हो तो आप सब्जियाँ ढेर सारी काट के ना फ्रिज में रख लीजिए आप, और जब मन चाहे तो बस तेल डालिए, जीरा डालिए और फ्राई करके बना लीजिए। चलिए, हमने अब एक कढ़ाई ली, कढ़ाई ली और गैस जलाया। गैस जला के ना अब इसमें हम एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल डाल के हम जो भिंडी है ना, इस भिंडी को फ्राई करेंगे। ये देखिए, हमने एक चम्मच तेल डाल दिया और सिंपल भिंडी को भी हम फ्राई करेंगे। और भिंडी को फ्राई करते समय हम भिंडी को ढकेंगे नहीं। अगर हम ढक देंगे भिंडी को तो ये जो लिरबिरा चिपचिपा एक वो भिंडी कहते हैं ना, भिंडी चिपचिपी बन रही है, वो बनती है अगर हम ढक देते हैं। और हम ढकेंगे नहीं तो भिंडी अच्छी कुरकुरी करारी और बहुत टेस्टी भिंडी बनेगी, बहुत अलग-अलग खिली भी हुई भिंडी बनेगी। ये भी एक टिप है, आप इसको आजमाइएगा। अब इसको हमने अच्छे से चलाया, फ्राई किया। देखिए बहुत कम तेल में और बहुत जल्दी से ये फ्राई हो जाती है। इसको फ्राई होने में सिर्फ तीन मिनट का टाइम लगता है और ये अच्छे से फ्राई हो जाएगी, बिल्कुल कुरकुरी बन जाएगी ये। अब हम क्या होता है ना, अगर हम भिंडी को ऐसे फ्राई नहीं करते, डायरेक्ट मसालों में डाल देते हैं ना, तो थोड़ा सा वो कहते हैं ना क्रिस्पी जो होता है ना, वो थोड़ा नहीं आता है टेस्ट। बाकी आप चाहें तो डायरेक्ट भी बना सकते हैं कि बस तेल में प्याज मिर्ची डाला और बना दिया। अभी हमने भिंडी अच्छे से फ्राई कर ली और उसी कढ़ाई में सेम दूसरा बर्तन आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, उसी में हमने भिंडी निकाली और एक आधा चम्मच तेल डाला। तेल में हमने प्याज मिर्ची और थोड़ा सा लहसुन डाला, क्योंकि लहसुन का जो फ्लेवर है ना इसमें बहुत अच्छा आता है। यकीन मानिए जब आप भिंडी खाएंगे ना और जो लहसुन का फ्लेवर आपके मुंह में जाएगा ना, वो बहुत अच्छा लगेगा। और इस तरीके से कर देते ना आप तो बच्चों को भी नहीं पता चलता है कि आपने इसमें क्या डाला, और बच्चे भी इजीली खा लेते हैं। ये देखिए हमने इसमें सारा प्याज मिर्ची हमारा फ्राई हो गया था, सुनहरा हो गया। हमने थोड़ा सा वहाँ पे नमक डाल दिया और ये भिंडी डाल के इसको फ्राई कर दिया। अब दो मिनट में ही आपकी भिंडी बढ़िया से यहाँ पे फ्राई हो गई है, सेट हो गई। अब इसमें थोड़ा सा हमने हल्दी डाल दिया और थोड़ा सा मिर्च डाल दिया, बस। इसके अलावा हम इसमें कोई मसाला नहीं डालेंगे। बहुत सिंपल बनने वाली रेसिपी है, इसमें सिर्फ हल्दी और मिर्ची का काम है। और देखिए लाजवाब भिंडी हमारी बनके तैयार हो गई। आ रहा है ना आपके मुंह में पानी? आप भी बनाइए, बहुत इजी रेसिपी है।
टिफ़िन में ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। आप अपने हस्बैंड को दीजिए, आप अपने बच्चों को दीजिए और घर में सब लोग मज़ेदार खाइए इसको। देखिए कितनी लाजवाब दिख रही है ना। थैंक यू सो मच. आप मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसी छोटी छोटी रेसिपीज़ मैं आपके साथ और भी शेयर करती रहूँगी और आप मेरे चैनल को देखिए। थैंक यू सो मच. ये देखिए kurkuri bhindi.